तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस तरह से wings लगा कर 3D में अपने name का photo बना सकते हो, वो भी बिल्कुल free तो guys इसके लिए आपको एक application की जरूत पड़ेगी जिसका नाम Bing है, इसका link मैं description में दिया हूँ जहां साप इसा directly install कर सकते हैं इंस्टॉल करने के बाद simply आपको यहाँ कोने में इस वाल आइकन पर क्लिक करके sign in कर लेना है किसी भी Microsoft account से, मैं यहाँ पर कर लेता हूँ sign in, अगर आपके पास Microsoft account नहीं है तो easy steps है, आप किसी भी Gmail ID से Microsoft account बना सकते हैं, so account बनाने के बाद simply आपको यहाँ home पर क्लिक करना है, then guys आपको यहाँ image creator का option मिलेगा, इस पर क्लिक करके, simply यहाँ पर आज जो हम image wings लगा के अपने name का create करने वाले हैं, उसके लिए आपको इस box में prompt type करना है, तो यहाँ पर मैं एक prompt paste कर देता हूँ, यह prompt आपको description से मिल जागा, या फिर आप type भी कर सकते हैं, तो यह prompt में एक create पर क्लिक कर देना है, तो create पर क्लिक करने के साथ ही AI हमारे prompt के recording image बनाने लग जाएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारे prompt के recording जो हमने name एड किया था सुमेथ, उसके लिए AI ने 4 अलग-अलग images generate किया है, जो कि देखने में काफी शांदार लग रहे हैं, यहाँ image पर टैब करके आप इसका preview देख सकते हैं, ऐसे यहाँ पर मैं बहुत सारे prompts दे रखा हूँ, अपने description में 4 अलग-अलग girls के लिए भी दे रखा हूँ, तो बारी-बारी से जिस भी name से आप image create करना चाहते हैं, उस prompt को यहाँ पर paste कर लेना, चारू prompt आप वहाँ से copy कर लेना, और यहाँ पर जो name डला हुआ है, उस name को simply आपको change कर देना है, जैसे कि यहाँ इस वाले prompt में मैंने परी name add कर रखा है, तो जैसे मैं यहाँ पर create करूँगा, तो इस वाले prompt के recording girls के images बनेंगे, well gauge हमारे prompt के recording परी name से यहाँ चार अलग-अलग results आ गए हैं, जो कि दिखने मे काफी cool लग रहे हैं, तो यहाँ से इन images को आप download भी कर सकते हो, simply आपको किसी भी image पे इस तरीके से click करना है, जैसे आप click करोगे, इसका preview इस तरीके से open हो जाएगा, then आपको यहाँ 3.1 लाइन पर click करके simply download पर click कर देना है, अब download पर click करने के साथ ही आपकी gallery में download हो तो इस फिलाल के लिए से वीडियो में इतना ही, चले मिलता आपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye